हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको फटी एड़ियों, फटे हुए होंठ या फटे हुए गालों को भरने और जल्दी ही सॉफ्ट बनाने का बहुत अच्छा नुस्खा बताने वाली हूँ। मैं एक आपके साथ क्रीम शेयर करने वाली हूँ। यदि आप उसको बनाकर रख लेते हैं तो पूरी सर्दी भर आपकी अगर कभी भी एड़ियाँ फट जाती हैं तो आप इसको रात को लगा करके सो जाइए। सुबह देखेंगे कि आपकी एड़ियाँ एकदम साफ़, एकदम सॉफ्ट हो चुकी हैं, सारी दरारें भर गई हैं। उसी तरह से होंठों में भी बहुत आराम मिलता है, गालों में भी बहुत मिलता है। तो सर्दी स्पेशल ये क्रीम है, आप इसको ज़रूर बना करके रखें और कभी भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें चाहिए होगी एक कैंडल, लेकिन यहाँ पर याद रखने वाली बात, आपको कैंडल कलरफुल नहीं लेनी है। जो व्हाइट वाली कैंडल होती है नॉर्मल वही लेनी है, क्योंकि जो कलरफुल कैंडल होती है ना उसमें कलर मिले रहते हैं, जो जिसमें केमिकल्स रहते हैं जो हार्मफुल होती है हमारी स्किन के लिए। तो आपको नॉर्मल व्हाइट वाली कैंडल ही लेनी है। अब आपको क्या करना है कि इस कैंडल को इस तरह से तोड़ लेना है और इसके छोटे छोटे से टुकड़े आपको कर लेने हैं। तो मैं यहाँ पर आधी कैंडल ले रही हूँ और इसके मैं इस तरह से चाकू से छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी। आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो पूरी कैंडल भी ले सकते हैं। तो रही बात इसमें जो बाती है उसको अलग करने की, तो आप चाहे तो इसको अलग कर सकते हैं, लेकिन ये मैं बाद में निकाल दूँगी, बाद में आसानी से निकल जाते हैं, अभी थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो मैंने आधी कैंडल के कुछ इस तरह से टुकड़े कर लिए हैं। अब आपको इसमें अगली जो चीज़ है वो ज़रूरत होगी आंवला के तेल की। आंवला के तेल में विटामिन सी पाया जाता है और आंवला जो है हीलिंग पावर ज़्यादा रखता है, जिससे जो क्रैक्स हैं फटी एड़ियों में या चेहरे पर जो दरारें सी पड़ जाती हैं उनको हीलिंग कर देता है, जल्दी ही इससे रिजल्ट मिल जाता है। तो अगर आपके यहाँ आंवला का तेल नहीं है तो आप इसकी जगह पर बादाम का तेल भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें विटामिन ई पाया जाता है, तो ये भी वही काम करता है जो पोषण की ज़रूरत होती है वो फटी एड़ियों को पहुंचाता है। तो अब यहाँ पर आपको ज़रूरत होगी विटामिन ई के कैप्सूल की। तो ये ईज़िली मार्केट में बीस रुपए का पैकेट मिल जाता है। तो ये बहुत सारी चीज़ों में काम आता है। तो सिर्फ आपको एक कैप्सूल की ज़रूरत होगी। तो इसको बनाने के लिए हम यहाँ पर एक छोटी सी कटोरी रख देंगे गैस में। हमने गैस को बिल्कुल लो कर दिया है क्योंकि ये कटोरी जल सकती है। तो आप कोई पैन ले लीजिए छोटा सा, जो भी आपके यहाँ हो। अब हम इसमें डालेंगे, हमने करीब तीन छोटी चम्मच यहाँ पर आंवला का तेल डाला है। आपको जितनी क्वांटिटी में इसको बनाना है उस हिसाब से आप तेल डाल सकते हैं। इस जब ये तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए कैंडल के टुकड़े। बस जैसे ही ये हल्का सा धुआं देने लगे और ये गर्म हो जाए, थोड़ा सा आपको चम्मच से इसको शेक करना है, हिलाना है और आपको लगने लगे कि जब कैंडल के पीसेस जो हैं मेल्ट होने लगे हैं तब आप गैस को कर दीजिए बंद। तो गैस को बंद करने के बाद इतना तेल गर्म रहता है कि ये सारे टुकड़े जो है मेल्ट हो जाएंगे। तो आप इसको धीरे धीरे इसको इस तरह से चलाते रहिए तो धीरे धीरे सारे टुकड़े जो है मेल्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये टुकड़े मेल्ट होना शुरू हो गए हैं।
क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होती है मोम तो इस वजह से जल्दी पिघल जाती है। तो ये देखिए सारे टुकड़े मेल्ट हो गए हैं और जो उसकी बाती थी अंदर की वो अलग अलग टुकड़ों में दिखने लगी है। तो आप चाहे तो इसको निकाल सकते हैं, नहीं चाहे तो कोई दिक्कत नहीं है, डले रहने दीजिए, लेकिन फ़िलहाल इसको हम निकाल देते हैं ताकि हमारी जो क्रीम बने बिल्कुल स्मूथ बने। तो इस तरह से हम इन सभी बातियों को निकाल देते हैं। तो लीजिए हमने सभी बातियाँ निकाल दी हैं। अब इसमें जो हमने कैप्सूल लिया था, इसमें हमें सिर्फ एक कैप्सूल की ज़रूरत है। इसको हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और इसका अंदर जितना भी जेल है, लिक्विड है, ये बहुत ही यूज़फुल होता है। इसे आप सर्दियों में अगर आप अपने चेहरे पर नॉर्मल भी लगाती हैं ना विटामिन ई का कैप्सूल, तो भी बहुत बेनिफिशियल होता है। चेहरे पर जो दाग धब्बे हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो इससे जो चेहरे पर अगर आप लगाएंगे ना तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। इसलिए हम इसमें विटामिन ई का कैप्सूल मिला रहे हैं। इसको आप चेहरे पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो लिक्विड है बन करके तैयार हो गया है। तो इसको हम ठंडा होने देते हैं, लेकिन अगर आप पूरी तरह से ठंडा होने देंगे तो ये जम जाएगा, इसलिए आपको हल्का सा गुनगुना करना है। यहाँ पर मैंने वैसलीन की एक डिब्बी ली है छोटी सी, तो इसमें हम इसको भर करके रख देंगे। तो अभी गुनगुना है, इसी स्टेज पर आपको रखना है, वरना ये कटोरी में ही जम जाएगा। तो ये देखिए हमने शीशी में इसको भर लिया है। अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे तो ये जम जाएगा और जैसे वैसलीन होती है ये उसी जैसा हो जाएगा और बहुत बढ़िया हमारी क्रीम बन करके तैयार हो जाएगी। तो चलिए इसको हम रख देते हैं। आप चाहे तो इसका ढक्कन बंद कर सकते हैं, अगर आपको बहुत जल्दी है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर पर भी ये जम जाता है। तो गाइस ये जो है 10-15 मिनट हो चुके हैं और ये जो क्रीम है जम चुकी है, आप देख सकते हैं पास से। तो ये हल्की से भी हम और रखेंगे तो ये और भी अच्छे से जम जाएगी। तो फिलहाल मैं आपको बता देती हूँ कि इसको आपको किस तरह से यूज़ करना है। तो आपको जैसे अपने फटे एड़ियों में लगाना है तो सबसे पहले तो आपको उसको साबुन से अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि जो दरारों में डस्ट वगैरह भरी है वो ख़त्म हो जाए। और जैसे आपको होठों में लगाना है तो होठों को भी आपको थोड़ा वॉश कर लेना है, चेहरों को, तो डस्ट वगैरह नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आपको इस क्रीम को इस तरह से लेना है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा बीच में ये कम जमी हुई है, तभी ये और भी अच्छे से जम जाएगी, कुछ इस तरह से हो जाएगी। तो आपको जैसे फटी एड़ियों में लगाना है तो इस तरह से आप इस क्रीम को लीजिए और हल्की हल्की हाथों से दरारों में भर लीजिए ताकि ये अच्छे से फिल हो जाए दरारों में। तो इस तरह से आप भरने के बाद इसको रात भर के लिए लगा छोड़ दीजिएगा। सुबह आप देखेंगे कि आपकी एड़ियाँ बहुत ही सॉफ्ट हो गई हैं और काफ़ी आपको रिलीफ मिल रहा है, दर्द नहीं होगा, क्योंकि एड़ियाँ जब फट जाती हैं ज़्यादा तो बहुत दर्द सा होता है, वो चीज़ नहीं होगी, एकदम पैर एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे, होंठ भी बहुत अच्छे हो जाते हैं, गालों पर भी लगा सकते हैं। तो इसको आप नॉर्मल कभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी ये क्रीम है, आप इसको इस विंटर ज़रूर बना करके रखें। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।